गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्टार्ट करते हैं आज के current affairs की वीडियो। और आज है 17 मार्च और मैं आपको 17 मार्च के इंपॉर्टेंट current affairs करवाने वाला हूं इस वीडियो में। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, SSC bank, railway, UPSC, MPPSC या एसबीआई पीओ, ibps, कुछ भी एग्जाम दे रहा हूँ, हर एक एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो बने रहिए हमारे साथ अंत तक। पहला सवाल आपके सामने है, पहला क्वेश्चन है, निशानेबाजी विश्व कप प्रतियोगिता कहाँ पर आयोजित की जा रही है? चेन्नई, मुंबई, दिल्ली, अहमदाबाद। तो आपको बता देते हैं, निशानेबाजी में एक विश्व कप प्रतियोगिता भारत में यहाँ पर इन स्टेट्स में से कहीं पर ये यहाँ पर हो रही है। तो आपको बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। तो देखिएगा, इसका करेक्ट आंसर है दिल्ली। तो बात करते हैं दिल्ली की और बात करते हैं निशानेबाजी विश्व। अब देखिए, बात करते हैं यहाँ पर इस निशानेबाजी में विश्व कप जो हो रहा है वो दिल्ली में तो हो रहा है, लेकिन यहाँ पर टोटल खिलाड़ी जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनकी संख्या है सत्तावन। और सत्तावन खिलाड़ी में से पंद्रह खिलाड़ी ऐसे भी यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं जो टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं, ठीक है, याद रखना। और यहाँ पर देखो, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये विश्व कप इसलिए और है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि मेन चीज़ यहाँ पर क्या है कि पंद्रह खिलाड़ी जो हैं वो यहाँ पर ओलंपिक, जो कि बहुत बड़ा खेल के क्षेत्र में बहुत बड़ी प्रतिस्पर्धा होती है, वहाँ पर क्वालिफाई कर चुके हैं, ठीक है। और साथ के साथ आपको पता होगा कि निशानेबाजी के इस समय भारत के निशानेबाजी में जो भारत के कोच हैं जिनका नाम है जसपाल राणा, और जसपाल राणा यहाँ पर कह रहे हैं कि अगर इस बार अच्छा परफॉर्मेंस रहता है तो टोक्यो में ये बात कंफर्म है कि कम से कम एक या दो गोल्ड जो है निशानेबाजी में भारत देश को जरूर मिलेंगे, ठीक है। तो ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब बात करते हैं दिल्ली के बारे में। तो दिल्ली के सीएम आपको पता होगा मिस्टर अरविंद केजरीवाल हैं। यहाँ के जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं जिनका नाम है मनीष सिसोदिया जी, और यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है अनिल बैजल, याद रखना। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला सवाल आपके सामने है, क्वेश्चन है तिरसठवें ग्रैमी अवार्ड्स में किसे अपने लॉकडाउन एल्बम फॉकलोर के लिए एल्बम ऑफ द ईयर से सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पर लेडी गागा, बिली इलिस या जीजी हादीद या टेलर स्विफ्ट। तो यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर बताना है। At the sixty third Grammy Awards who was awarded album of the year for his lockdown album Folklore? तो बताना है इसका करेक्ट आंसर। तो देखिएगा, इसका करेक्ट आंसर है टेलर स्विफ्ट। यहाँ पर आपको साइड में इमेज दिखाई दे रही है, ये है टेलर स्विफ्ट, याद रखना। और इनको यहाँ पर ग्रैमी अवार्ड मिला है। और बता देते हैं आपको कि यहाँ पर ये अवार्ड मिला है एल्बम ऑफ द ईयर के लिए, ठीक है, जो कि यहाँ पर लॉकडाउन पर बेस्ड था।
और इनका नाम है टेलर स्विफ्ट। और फर्स्ट अवार्डेड, पहली बार ये अवार्ड दिए गए थे 4 मई उन्नीस सौ उनसठ को, ठीक है, याद रखना। अब अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पर ये किस किस एकेडमी के लिए प्रेजेंट किया जाता है, द रिकॉर्डिंग एकेडमी के लिए ये प्रेजेंट किया जाता है। फिर अगर हम बात करते हैं the first and only Indian to win three Grammys, तो उनकी अगर हम बात करें तो उनका नाम है रविशंकर, ठीक है, याद रखना। तो Ravishankar he was first Indian to win a Grammy in 1967, ठीक है, पहले भारतीय हैं रविशंकर जिनको पहली बार ग्रैमी अवार्ड मिला था उन्नीस सौ सड़सठ में। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जानकारी मैंने आपको यहाँ पर बताई, इसको नोट करते जाना। साथ ही साथ आप सभी स्टूडेंट्स को एक चीज़ ध्यान रखना है कि इसका अगर आपको pdf चाहिए, जिसमें जो चीज़ मैं यहाँ पर आपको पढ़ा रहा हूँ इन सब current affairs की pdf चाहिए, तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है और वो लिंक है टेलीग्राम की, वहाँ से आप इसकी pdf डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, भारत में हर वर्ष 16 मार्च को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, राष्ट्रीय परमाणु दिवस या राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस? तो बताना इसका करेक्ट आंसर क्या है। तो यहाँ पर which day is celebrated on 16 March in India every year? तो national vaccination day, national science day, national nuclear day या फिर नेशनल टेक्नोलॉजी डे। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर है राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस, याद रखना। तो national vaccination day was first observe on 16 March 1995। तो याद रखना, अगर हम बात करते हैं नेशनल वैक्सीनेशन डे की, तो ये 16 मार्च उन्नीस सौ पंचानवे से इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है। और अगर हम बात करते हैं कि on this day the first dose of polio vaccine was given through oral mouth in India in the year 1995। और इसके साथ साथ ये एक न्यूज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट होती यहाँ पर बन जाती है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं हिस्ट्री में पहली बार पोलियो का पहला, पहला डोज जो दिया गया था वो 1995 में दिया गया था, और वो भी ओरल माउथ, ठीक है, याद रखना। फिर अगर हम आगे अगर बात करते हैं तो इंडिया में पोलियो को आ, पोलियो फ्री, पोलियो फ्री करने के लिए इंडिया को यहाँ पर पल्स पोलियो कैंपेन भी चलाया जा रहा है। अब इस पर कई बार क्वेश्चन बना है कि भाई इंडिया अब भी जैसे हाल ही में आपको पता होगा 2014 में इंडिया पल्स पोलियो फ्री घोषित कर दिया गया है, ठीक है। तो याद रखना, तो ये डेट कई बार एग्जाम में पूछी जाती है कि कब, तो 2014 में, ठीक है, ये सन पूछा जाता है, तो याद रखना। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, तो देखिएगा इससे पहले ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन और है पोलियो के बारे में कि यहाँ पर रोगजनक पोलियो वायरस के द्वारा ये होता है। और बात करते हैं यहाँ पर क्या नेशनल वैक्सीनेशन डे, यहाँ पर आज हम मना रहे हैं। और साथ के साथ साल्क किल्ड वैक्सीन इसे इंजेक्शन द्वारा दिया जाता है पोलियो के लिए। और अगर हम बात करते हैं साविन का सजीव मुख द्वारा पोलियो ड्रॉप के रूप में दिया जाता है। तो यहाँ पर ये कुछ बच्चे आपको दिखाई दे रहे हैं जो कि पोलियो ग्रसित हैं, ठीक है। तो आप याद रखना कुछ इस तरीके से ये बच्चे आपको दिखाई देना है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो इस वैक्सीन को डेवलप किसने किया, इस पर भी कई बार क्वेश्चन आया है और उनका नाम है जोनस साल्क। 1914 से उन्नीस सौ पंचानवे के बीच इन्होंने इसको आ, इनका 1914 में जन्म हुआ था, उन्नीस सौ पंचानवे मृत्यु हुई थी। जोनास साल्क ने इसको डेवलप किया है। 1976 में humanist of the year American humanist association द्वारा इनको घोषित किया गया था। और 2010 में humanist of the year society of humanist Judaism के द्वारा भी घोषित किया गया था। तो चलिए याद रखना जोनास साल्क। अब चलिए आगे अगर हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो 16 मार्च 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से किस देश के प्रधानमंत्री के साथ वर्चुअल शिखर सम्मेलन किया है? तो वो कौन सा देश है? चीन, कंबोडिया, इराक, फिनलैंड। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर की, तो उस देश का नाम है फिनलैंड। याद रखना, PM Modi holds virtual summit with Finnish counterpart Sanna Marin, ठीक है, याद रखना। यहाँ पर फिनलैंड की जो काउंटर पार्ट है जिनका नाम है सना मारिन, इनके साथ यहाँ पर ये समिट हुआ है फिनलैंड में। और अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पर pm modi ने बोला है कि India has taken care of the needs of the world along with domestic struggle during the corona virus pandemic में, मतलब वो ऐसा बोल रहे कि भाई डोमेस्टिक स्ट्रगल में इंडिया जो है पूरे विश्व के साथ साथ खड़ा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर ये बोला है मोदी जी ने कि India and Finland believed in a rule based transparent humanitarian and democratic global order. India and Finland have a strong cooperation in areas like technology, innovation, clean energy and environment and education. तो यहाँ पर मोदी जी ने कुछ बात ये भी बोली है कि भाई टेक्नोलॉजी, इनोवेशन और क्लीन एनर्जी के क्षेत्र में यहाँ पर अच्छा काम किया जाएगा फिनलैंड के साथ मिलकर, ठीक है। तो ये कुछ आपको बस इतना याद रखना है कि यहाँ पर जो वर्चुअल शिखर सम्मेलन हुआ है तो वो किसके साथ हुआ है, तो फिनलैंड के साथ हुआ है। अब अगर हम बात करते हैं फिनलैंड की, तो यहाँ पर land of a thousand lakes भी कहा जाता है फिनलैंड को, ठीक है, याद रखना, land of a thousand lakes, ठीक है। तो ये भी आप याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हाल ही में खबरों में देखा गया है कि ए ई जे जी ट्वेल्व क्या है, तो एक मच्छर प्रोटीन है या एक्सोप्लैनेट है, लघु उपग्रह है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको बताना है यहाँ पर ए ई जी ट्वेल्व। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ये साइड में ये फिगर, और बात करते हैं यहाँ पर एक मच्छर प्रोटीन है ये, ठीक है, याद रखना।
और अगर हम बात करते हैं कि ये एक मच्छर का प्रोटीन है और साथ के साथ आपको पता होगा कि चिकनगुनिया सिम्टम्स जो होते हैं, जैसे फीवर आना, मसल्स पेन वगैरह, स्वेलिंग वगैरह, हेडेक वगैरह, ये सब जॉइंट पेन, ये किसके द्वारा होता है? तो आपको पता होगा मच्छर के द्वारा होता है, ठीक है। और साथ के साथ आप जानते हो ऐसे कौन-कौन से बीमारियां हैं, तो आपको पता होगा मलेरिया, येलो फीवर है ना, वेस्ट नाइल या डेंगू या फिर जीका या फिर एलिफेंटिसिस, ठीक है, ये सब जो है मच्छर के काटने से आ, होते हैं। तो ये कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इनको नोट कर लेना। चलिए, हाल ही में ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय फेंसर कौन है? भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा सकता है, क्योंकि पहली भारतीय है ये, तो पहली भारतीय है तो इस नाते इस पर प्रश्न बन ही सकता है। तो भवानी देवी, अजय अजिंक्य दुधारे या नितिन प्रकाश या ए जी के सिन्हा। तो यहाँ पर अगर बात करते हैं तो फेंसिंग में यहाँ पर भवानी देवी आपको यहाँ पर इमेज दिखाई दे रही होगी, ये है भवानी देवी और इन्होंने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया है और यहाँ पर ये इंडियन है। और साथ ही साथ बता दें 27 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को इनका बर्थ हुआ है चेन्नई में, तमिलनाडु में। और स्पोर्ट में यहाँ पर फेंसिंग ये खेलती हैं, ठीक है, इंडिया से यहाँ पर आ, ये भारत को पेश करेंगे, ठीक है, और फेंसिंग के क्षेत्र में। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। गोवा के मशहूर व्यक्तित्व लक्ष्मण पाई का निधन हो गया है, वह निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो शास्त्रीय संगीत, चित्रकला, शिल्पकार या फिर लेखक थे। तो आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर। करेक्ट आंसर है भाई यहाँ पर चित्रकला। तो यहाँ पर ये आपको दिखाई दे रहे हैं भाई, ये हैं, इनका निधन हो गया है, राष्ट्रपति जी द्वारा इनको अवार्ड मिला है। और सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट बात इनके बारे में ये है कि ललित कला अकादमी अवार्ड 3 टाइम्स जीत चुके हैं। और यहाँ पर 1961, 1963, 1972 3 टाइम विनर हैं ये। इसके अलावा पद्मश्री अवार्ड इनको मिल चुका है 1985 में, फिर state award of the government of Goa, फिर नेहरू अवार्ड इनको 1995 में, फिर क्या है Gomant Vibhushan award, Goa's highest civilian award भी मिला है, पद्म भूषण भी इनको मिल चुका है। इस तरीके से लगभग बहुत सारे अवार्ड्स इनको मिले हैं, चित्रकला से संबंधित हैं। तो याद रखना, Pai was 95 when he passed, मतलब अभी इनकी पंचानवे वर्ष की मृत्यु में, पंचानवे वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई है। और ये इनका जो होम टाउन है वो डोना पॉल में है, जो कि मार्गो साउथ गोवा में पड़ता है, ठीक है, याद रखना। तो आपको याद रखना है काफ़ी सारे अवार्ड मिले हैं, चित्रकला से ये रिलेटेड हैं। तो बात करते हैं अगले सवाल की, one nation one ration card योजना के तहत निम्नलिखित से किस ऐप को लॉन्च किया गया है? Amrit Mahotsav mobile app, Mera ration mobile app, one nation one ration card mobile app या आत्मनिर्भरता मोबाइल ऐप। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर है मेरा राशन मोबाइल ऐप, याद रखना। अब मैंने कल भी इसके बारे में डिस्कस किया था, तो आज आपका एक क्वेश्चन है इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को देना है। क्वेश्चन है कि उत्तराखंड के अभी नए सीएम बने हैं और नए सीएम का नाम क्या है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलना। Thank you.